बड़ी खबर ये कि यूकरेन के जंगी मोर्चे पर रूस को बड़ा जटका लगा है यूकरेन ने किया है रूसी सैनिकों के सरेंडर का दावा यूकरेन ने रूसी जवानों का एक वीडियो जारी किया ये देखिए यही वो वीडियो है आप गिंती करिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस कुल दस ये रूसी सैनिक हैं जनों ने सरेंडर कर दिया है और ये वीडियो यूकरेन की तरफ से जारी किया गया है वीडियो में बंधक की तरह नजर आ रहे हैं रूसी सैनिक तो बहुत बड़ा जटका है ये रूस के लिए कि अगर यूकरेन के सैनिक, रूसी सैनिकों को मजबूर कर दे रहे है गुटने टेकने के लिए तो ये रूस के लिए इस जंग में बहुत बड़ी हार के तौर पर भी देखा जा रहा है पूर्व राजदूत महेट सच्देव जी हमारे साथ जुड़े वे और गूर्प कैटन लिटार डीके पांडे जी बहुत बहुत स्वागत है चत्रुवेदी सैर शुरूआत आपसे करना चाहूंगी ये जो वीडियो अभी हमने दिखाया है रूस के दस सैनिक घुटने पर आ गए हैं और किसने घुटने पर ला दिया है यूकरेन की आमी जो कि रूस की सेना के आगे कही नहीं ठहरती थी रूस के लिए कितना बड़ा जटका है ये और क्या इस मनोबल के सारे पुतिन ये जंग जीत पाएंगे आप सही कह रही हैं ये एक जटका जरूर है लेकिन लड़ाई में जहां पर एतनी बड़े फ्रंट पर लड़ाया हो रही है इस तरह की घुटनाए होती रहती हैं कहीं-कहीं लोग फस जाते हैं कभी एम्भूश में फस जाते हैं कभी रेड में आप जोड़ के खड़े, आप ये कह सकते हैं, प्रोपोगेंडा वार्फेर का हिस्सा हो सकता, लेकिन देखे हाँ जोड़ के घुटने पर खड़े, आप सही कह रहे हैं, लेकिन जब एक वार P.O.W. बन जाता है, तो विचारा बिना हत्यार के होता है, और उसको जो भी करने को कहते हैं, तो वो करना पड़ता है, ये चीजें वो कुछ भी करके तश्वीर दिखाने के लिए, सैक्लोजिकल वार्फेर के लिए दिखाएंगे, इससे मनोबल टूटता है रश्यनार्मी का, लेकिन ओवरॉल मैं नहीं समस्ता कि इस तरह का कुछ बहुत बड़ा सरेंडर हो और वक्त वक्त पर ऐसी तस्विरे भी सामने आई है, जहां पर रश्यन फोर्स का मनोबल टूटता हुआ नजर आया है, और उसको अपने ख़दम पीछे भी खिशने पड़े।